आपको दिख भी रहा होगा कि INDUSTRY लिखा हुआ है अंडर INDUSTRIAL DISPUTE ACT 1947। तो इसमें आज हम पढ़ेंगे कि what is the concept and the scope of INDUSTRY, ठीक है, किसके अंतर्गत, INDUSTRIAL DISPUTE ACT 1947 के अंतर्गत, कि इस एक्ट के अंतर्गत INDUSTRY को किस तरीके से डिफाइन किया गया है वो देखेंगे हम आज इसमें। और उसके साथ साथ हम देखेंगे कि किन किन चीज़ों को, मीन्स किन किन ब्रांचेस को INDUSTRY माना गया है। लाइक हॉस्पिटल क्या एक INDUSTRY है, म्यूनिसिपैलिटी क्या INDUSTRY है, क्या कोई कॉरपोरेशन है INDUSTRY है, क्या क्रिकेट, अ, जो मैच होता है जहाँ पे वो एक INDUSTRY है। तो इन सारी चीज़ों को आज हम देखेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा आता है इंट्रोडक्शन, ठीक। इंट्रोडक्शन में हमने यहाँ लिखा बेसिकली जो डेफिनेशन है, डेफिनेशन किसकी डेफिनेशन है, INDUSTRY की क्या डेफिनेशन है। Section two J of INDUSTRIAL DISPUTE ACT, INDUSTRIAL DISPUTE ACT 1947 की सेक्शन टू जे ये कहता है, INDUSTRY का मतलब बताता है कि INDUSTRY मीन्स एनी बिजनेस, कि INDUSTRY का मतलब होता है कोई बिजनेस से या फिर ट्रेड से या फिर कोई अंडरटेकिंग हो रही है या फिर मैन्युफैक्चर हो रहा है, और calling of employer and includes any calling service, employment, handicrafts, industrial occupation, avocation of workman. इन सारी चीज़ों को क्या कहते हैं, INDUSTRY की डेफिनेशन में लेके आया गया है। तो सेक्शन टू जे हमारा क्या बताती है, INDUSTRY की डेफिनेशन को बताती है बेसिकली कि कोई भी बिजनेस या ट्रेड या कोई अंडरटेकिंग या फिर कोई मैन्युफैक्चर, अ, हो रहा है ऐसा, या फिर, अ, कोई ऐसी सर्विस है, ठीक है, एम्प्लॉयर के द्वारा, या फिर handicrafts, employment, industrial occupation, avocation of workman, ये सारी चीज़ें हमारी डेफिनेशन ऑफ INDUSTRY में आ जाती हैं। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आती है कि जो INDUSTRY है ये शुरू से ही, शुरुआत से ही इसमें क्या हुआ, INDUSTRY की डेफिनेशन को लेकर, उसकी इंटरप्रिटेशन को लेकर ये एक कॉन्टेंशियस इशू रहा, ठीक है, कि मतलब कि, कि इसका एक्चुअल मीनिंग क्या होना चाहिए, ठीक है। ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ लॉ है and important question of fact है, ठीक है, जो कि डिसाइडेड किया जाता रहा बार-बार इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल के द्वारा, ठीक है। अब जो इनके पास ये जुरिस्डिक्शन था, जो कि जुरिस्डिक्शन किसके द्वारा दिया गया था, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया था। तो इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल ने भी बहुत ही सारे केसेस में इसको, अ, डिफाइन करा है कि बेसिकली क्या INDUSTRY का मीनिंग क्या होना चाहिए, एक्चुअल मीनिंग क्या होना चाहिए, ठीक, इस चीज़ को बताया है। ये जो हमारा INDUSTRIAL DISPUTE ACT है ये गवर्नमेंट को एम्पावर्ड करता है किस चीज़ के लिए, to make a reference to the industrial tribunal कि जब कोई भी इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट अराइज होगा या फिर कोई भी ऐसा डिस्प्यूट एग्जिस्ट होगा किसके बीच में, एम्प्लॉयर एंड वर्कमैन के बीच में, ठीक है। एक बात हमेशा याद रखना, जो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट है वो अराइज होता है employer and workman, employer employer, इन चीज़ों के बीच में जो होगा तो किसी भी INDUSTRY में, तो गवर्नमेंट को ये पावर है कि वो उसको रेफर्ड कर सकती है किसी भी इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल में। तो ये हमारा हो जाता है INDUSTRY section two J of industrial dispute act 1947 की। एंड नेक्स्ट पॉइंट इसमें ये आता है कि जो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट है उसका जो इंटेंशन था बनाने का, दो चीज़ों के ऊपर बेस था। पहली चीज़ थी industrial peace, industrial peace and second one is harmony, ठीक। दो चीज़ों पे बेस था, इंडस्ट्रियल पीस पे या फिर हार्मनी पे। तो इसीलिए जो है इस बेस पे ये जो INDUSTRY है इसके मीनिंग पे कि इसका मीनिंग कैसा होना चाहिए, क्या कि कहाँ कहाँ पे इसका स्कोप है, किस हद तक है, वो सारी चीज़ें इसमें कवर होती हैं, ठीक। देखते हैं आगे। सबसे पहले इसमें क्या आता है, इसमें आता है कि जुडिशरी ने इंटरप्रेटेड किया है INDUSTRY को सेवरल केसेस में, ठीक है। बहुत सारे केसेस हैं जिनमें जुडिशरी ने क्या करा है, जुडिशरी ने इंटरप्रेट करा है INDUSTRY के वर्ड को कि INDUSTRY एक्चुअल में है क्या INDUSTRY, उसको वो देखेंगे हम। तो इसमें जो है, जो ये सेवरल केसेस आए हैं, जुडिशरी ने कब कब किन किन केसेस में INDUSTRY को लिया है, तो ये क्लासिफाइड हुआ फोर फेजेस में, चार फेज ऐसा आए में डिवाइड कर दिया हमने इनको कि INDUSTRY के मीनिंग को उसके उसका स्कोप कहाँ तक है, इन फेजेस के थ्रू हम समझाते हैं। फर्स्ट फे, फेज जो है वो है 1953 टू 1962, सेकेंड फेज जो है 1963 टू 1978 एंड थर्ड फेज में हम सबसे इम्पॉर्टेंट केस लॉ पढ़ेंगे इस पूरे लेक्चर का, जो कि Bangalore water supply sewerage board versus A Rajappa A I R 1978 का है सुप्रीम कोर्ट का। एंड फोर्थ फेज में हम पढ़ेंगे state of UP versus Jai Bir Singh, Jai Bir Singh A I R 2005 court का। नेक्स्ट चीज़ हमारी इसमें ये आती है, ये फेजेस में हमने इसको डिवाइड कर दिया, ठीक। तो फर्स्ट फेज़ हमारी आती है 1953 टू 1962। अब यहाँ पे बहुत सारे they are certain cases जो कि ये डिटरमाइन करते हैं the meaning of INDUSTRY, कि INDUSTRY का एक्चुअल मीनिंग क्या होना चाहिए वो ये डिटरमाइन करते हैं। देखते हैं फर्स्ट केस लॉ इसमें आता है D N Banerjee versus P R Mukherjee का, ए I R 1953 का ये केस था। अब इस केस में क्या होता है, इस केस को it this case is also known as municipality case, ठीक है। म्यूनिसिपैलिटी केस के नेम से भी जाना जाता है कि आ जाता है कि 1953 का म्यूनिसिपैलिटी केस कौन सा है तो D N Banerjee versus P R Mukherjee का केस। तो इसमें कहा गया कि बेसिकली सुप्रीम कोर्ट ने क्या हेल्ड करा, सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड करा कि जो म्यूनिसिपल एक्टिविटीज़ हैं वो जो है बिजनेस और ट्रेड में तो आ नहीं सकती, लेकिन वो it would be fall the scope of expression undertaking, undertaking के एक्सप्रेशन में वो क्या होती है, फॉल होती है। इसलिए म्यूनिसिपैलिटी को क्या करा गया, म्यूनिसिपैलिटी को बताया गया कि ये एक INDUSTRY की डेफिनेशन में आएगी, ठीक। तो इसलिए D N Mukherjee versus P D N Banerjee versus P R Mukherjee 1953 के केस में कहा गया कि अंडरटेकिंग की डेफिनेशन में फॉल कर रही है, तो इसलिए जो, क्योंकि INDUSTRY की डेफिनेशन में अंडरटेकिंग का भी वर्ड यूज़ हुआ है, तो इसलिए ये क्या है, एक ये एक INDUSTRY हो जाती है। तो इस केस में म्यूनिसिपैलिटी केस में फर्स्ट फेज़ के ये कहा गया कि हाँ ये जो है INDUSTRY के डेफिनेशन में आएगी। सेकंड केस जो है फर्स्ट फेज़ का वो है hospital Mazdoor Sabha versus state of Bombay आया 1960 सुप्रीम कोर्ट। गाइस जो मैं आपको यहाँ पे ये बता रही हूँ जितने भी केसेस हैं सब बहुत ही इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं, बुक्स से छाँट छाँट के इनको यहाँ पे रखा गया है। और अगर आप बुक्स में देखेंगे तो वहाँ पूरा थियोरिटिकली है, यहाँ पे आपको इजीली समझ में आ रहा होगा I hope. अगर आप एक बार बुक में देख लेंगे और फिर इस वीडियो को देखेंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। तो सेकंड केस इसका है hospital Mazdoor Sabha versus state of Bombay A I R 1960 supreme court का। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि इसमें कहा गया कि जो हॉस्पिटल है वो क्या होता है, is fall under the expression of undertaking, ठीक है। अंडरटेकिंग की डेफिनेशन में हॉस्पिटल का जो है वो फॉल होता है, इसलिए ये क्या है, एक INDUSTRY है। इसको याद रखना है। हॉस्पिटल मजदूर सभा जो स्टेट ऑफ बॉम्बे का केस था उसमें इसको एक INDUSTRY बताया गया बेसिकली, क्योंकि उसमें कहा गया कि ये भले ही कोई कमर्शियल इम्प्लीकेशंस ना हो इसमें, ठीक है, भले ही ये जो है कोई गवर्नमेंट और चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन चला रहा है, लेकिन उसमें क्या है, अंडरटेकिंग है। अंडरटेकिंग का मतलब क्या होता है, अंडरटेकिंग का मतलब होता है कोई भी ऐसी सिस्टमेटिक एक्टिविटी हो रही है या फिर कोई प्रोडक्शन ऑफ गुड्स है या फिर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स है, किसके लिए, for rendering of material services, services to the community, community को सर्विस प्रोवाइड करा जा रही है with the help of employer, ठीक है, एम्प्लॉयर के द्वारा। अब यहाँ पे हॉस्पिटल का हम एग्जांपल लेंगे कि हॉस्पिटल में कुछ भी चल रहा हो सिस्टमेटिक तरीके से चलता है, वहाँ पे लोगों का इलाज होता है, ठीक है, वहाँ पे दवाई प्रोवाइड कराई जाती है, ठीक। और मटेरियल सर्विसेज मतलब किस तरीके से सर्विसेज प्रोवाइड कराई जा रही है कम्युनिटी को, उनका इलाज हो रहा है, उनका ऑपरेशन हो रहा है, किसकी सहायता से, एम्प्लॉयर की सहायता से। डॉक्टर्स हो गए जो वहाँ पे काम करते हैं, लेबर वर्क है वहाँ की, ठीक है, पियोन वगैरह, ये सारी चीज़ें, ये सब किसके उसमें आ जाएगा, अंडरटेकिंग के डेफिनेशन में आता है। तो इसलिए इस केस में कहा गया कि ये जो है एक INDUSTRY की डेफिनेशन में आएगा। और इसमें कहा गया कि अंडरटेकिंग जो है वो क्या है, एक एनालॉगस है। एनालॉगस किसके हैं, टू ट्रेड और बिजनेस के, तो इसलिए ये क्या होता है, एक INDUSTRY आते, INDUSTRY की डेफिनेशन में आता है, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट हमारा जो आ जाता है इसमें, एक केस अलग से है, इसमें मैंने लिखा नहीं है, सेकंड फेज में ही आता है, वो है corporation of the city of Nagpur versus its employees. ये 1960 का केस था सुप्रीम कोर्ट का। इसमें भी यही कहा गया कि जो म्यूनिसिपल फंक्शंस होते हैं वो क्या है, एनालॉगस हैं टू बिजनेस और ट्रेड के, तो इसलिए कॉरपोरेशन जो है वो भी एक क्या है, INDUSTRY है। तो ये कॉरपोरेशन वाला केस आ जाता है। सबसे पहले हमने पढ़ा, एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा कि जो फर्स्ट फेज़ है म्यूनिसिपैलिटी का केस है, उसमें कहा गया कि जो म्यूनिसिपैलिटी है वो अंडरटेकिंग की डेफिनेशन में आती है, तो इसलिए ये एक INDUSTRY है, ठीक, सीधे सीधे मतलब। सेकंड केस हमारा हॉस्पिटल मजदूर सभा वर्सेस स्टेट ऑफ बॉम्बे का था, जिसमें कहा गया कि जो हॉस्पिटल है वो किसकी डेफिनेशन में आता है, अंडरटेकिंग के एक्सप्रेशन में फॉल होता है, इसलिए ये एक INDUSTRY है। भले ही वो कोई गवर्नमेंट चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन उसको चला रही हो, फिर कोई गवर्नमेंट उसके थ्रू चल रहा हो, लेकिन अंडरटेकिंग की डेफिनेशन में आ रहा है, क्योंकि अंडरटेकिंग का मीनिंग ही यही होता है, कोई भी एक जो भी एक्टिविटी हो रही है सिस्टमेटिक तरीके से हो रही है, गुड्स का क्या हो रहा है, प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, किसको हो रहा है, सर्विसेज टू द कम्युनिटी को प्रोवाइड कराई जा रही है with the help of employer, ठीक। नेक्स्ट जो हमारा केस था वो मैंने जो बताया आपको कॉरपोरेशन वाला, corporation of the city of Nagpur versus its employees A I R 1960। तो इस केस में क्या हुआ था, म्यूनिसिपल की ये बताया कि जो म्यूनिसिपल फंक्शंस होते हैं कॉरपोरेशन के, वो क्या होते हैं, एनालॉगस होते हैं बिजनेस और ट्रेड के, इसलिए कॉरपोरेशन जब ये एनालॉगस हो गया बिजनेस और ट्रेड के, तो यहाँ पे क्या आ जाता है, ये एक INDUSTRY बन जाती है, ठीक। नेक्स्ट चीज़ को देखते हैं, फेज़ हमारी सेकंड शुरू होती है। सेकंड फेज़ में हमारा आता है 1963 टू 1978। 1963 टू 1978 का से ये फेज़ जो है इतने तक चलती है। अब इस फेज़ में क्या होता है देख लेते हैं। इस फेज़ में जो बताया गया कि इस फ़ेज़ में जो है ना INDUSTRY का नैरो मीनिंग दिया गया, ठीक है। INDUSTRY का मीनिंग कैसा दिया गया है, नैरो दिया गया। केस लॉ के थ्रू इसको समझते हैं। सबसे पहले आता है इसमें case University of Delhi versus Ramnath का केस 1963 सुप्रीम कोर्ट, जिसमें कहा गया कि यूनिवर्सिटी जो है एक INDUSTRY नहीं है। अब यूनिवर्सिटी INDUSTRY क्यों नहीं है? क्योंकि वहाँ पे जो फंक्शन होते हैं, ठीक है, वो एक एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है जिसमें क्या कराई जाती है, इम्पार्टिंग एजुकेशन, ठीक है, वहाँ पे एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है। दूसरी चीज़, दूसरा पॉइंट इसमें ये बताया कि जो टीचिंग है वो is, teaching is not within the purview of INDUSTRY, मतलब टीचिंग का जो मेथड है वो INDUSTRY के परव्यू में नहीं आता, ये कोई कमर्शियल मोटिव के लिए नहीं होता, ठीक, टीचिंग जो हम प्रोवाइड करा रहे हैं। फिर उसके बाद इसमें कहा कि जो उसका सबॉर्डिनेट स्टाफ होता है, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के उसमें ही कहा कि जो सबॉर्डिनेट स्टाफ है उसमें क्या होता है, वो उसका जो रोल है वो बहुत ही माइनर है और इनसिग्निफिकेंट रोल है उसका, ठीक है, किस, किसमें, in the process of imparting education, ठीक है, एजुकेशन को देने में प्रोसेस क्या है उसका, एक जो एजुकेशन का प्रोसेस है ना, एजुकेशन प्रोवाइड कराने का, उसमें जो है जो सबॉर्डिनेट स्टाफ होते हैं, समझ लीजिए जैसे कि कैंटीन वाला हो गया या फिर कोई जो गेट कीपर हो गया, ये सारे जो होते हैं इनका एक इनसिग्निफिकेंट रोल होता है, वो प्रोवाइड थोड़े करा रहे हैं एजुकेशन, वो सिर्फ उनमें वर्क कर रहे हैं। तो इस उस पे ये जो इनसिग्निफिकेंट रोल है इसके बेस पे हम इसको जो है INDUSTRY की डेफिनेशन में नहीं रख सकते खाली इसी चीज़ में, तो इसलिए यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के केस में INDUSTRY नहीं मानी गई थी, ठीक। दूसरा केस जो इसमें आता है वो है इसमें, वो है management of Sardar Jung hospital. Management of Sardar Jung hospital versus Kuldip Singh Sethi का केस था, 1970 का केस। अब इसमें क्या हुआ, इसमें कहा गया कि हॉस्पिटल जो है एक INDUSTRY नहीं है। इस केस में जो हमने पीछे का अपना केस पढ़ा था फर्स्ट फेज़ में, आपको याद हो अगर, हमने hospital Mazdoor Sabha versus state of Bombay का केस पढ़ा था, तो उस वाले केस के जजमेंट को इसमें क्या कर दिया गया, ओवर रूल्ड कर दिया गया। ओवर रूल्ड क्यों कर दिया गया, क्योंकि उसमें बताया गया था कि ये अंडरटेकिंग की डेफिनेशन में आती है इसलिए ये INDUSTRY है, बट इसमें कहा गया कि हॉस्पिटल जो है INDUSTRY नहीं है। क्यों, क्यों नहीं है हॉस्पिटल INDUSTRY? क्योंकि वो जो है गवर्नमेंट के द्वारा रन हो रहा है एक तो हॉस्पिटल, ठीक है, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन के, जो कि क्या होते हैं कमर्शियल लाइंस में रन नहीं होते।
ये जो गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशन हो गए या चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस जो हो गए, ये कमर्शियल लाइन में नहीं होते। गवर्नमेंट का तो यही है, जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल होते हैं फ्री में सब कुछ प्रोवाइड होता है, ठीक। तो INDUSTRY की डेफिनेशन में कैसा आ जाएगा, इनका कोई अपना पर्सनल बेनिफिट थोड़ी होता है, कोई प्रॉफिट थोड़ी गेन कर रहे हैं ये लोग, ठीक। तो इसलिए ये जो हॉस्पिटल है INDUSTRY की डेफिनेशन में नहीं आता, क्योंकि ये जो है ना एनालॉगस नहीं है ट्रेड और बिजनेस के। इसलिए इस केस में जो है हमारा जो 1960 का जो केस था, अ, मजदूर सभा वाला, उसको क्या कर दिया गया, ओवर रूल्ड कर दिया गया। I hope आपको ये सब क्लियर हो रहा होगा। नेक्स्ट फेज देखते हैं। नेक्स्ट फेज हमारा आता है फेज़ थर्ड। ये बेसिकली 1978 का है ये वाली फेज़। अब इसमें एक बहुत ही important, most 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 important case आता है इसमें, ये है Bangalore water supply sewerage board versus A Rajappa A I R 1978 supreme court. अब ये जो सुप्रीम कोर्ट का केस था B W S S Beed, यानी कि बोर्ड, तो इसमें क्या हुआ, इसमें सेवन जजेस बेंच थी, ठीक है। इस केस में सेवन जजेस बेंच को कॉन्स्टिट्यूट किया गया। किस चीज़ के लिए किया गया कि वो सभी जो अर्लियर केसेस हमने फर्स्ट फेज सेकंड फेज में जितने भी केसेस पढ़े उन केसेस को रिव्यू करे एंड एक्सप्लेन करे एक meaning, what is the actual meaning of INDUSTRY, उसको क्या करे, एक्सप्लेन करे। तो सात जजेस की बेंच एक लैंडमार्क जजमेंट रहा, ठीक है, ये Bangalore water supply sewerage board का। और इस ही केस में क्या करा गया, इसी केस में एक ट्रिपल टेस्ट को इस्टेब्लिश किया गया और डोमिनेंट नेचर के टेस्ट को भी इस्टेब्लिश किया गया, ठीक। उस चीज़ को देखते हैं कि ये ट्रिपल टेस्ट क्या है। आइए, तो सबसे पहले क्या होता है, इस, उम, अ, ये जो, अ, हमारा केस है Bangalore water supply sewerage board का, तो इसमें यही आया कि जो डेफिनेशन है, ठीक है, सात जजेस की बेंच ने कहा कि जो डेफिनेशन है किसकी, INDUSTRY की, उसको एक्सटेंड कर दिया गया, ठीक। अब जब इसको एक्सटेंड कर दिया गया कितनी मेजॉरिटी के साथ, मेजॉरिटी वोट जो थे फाइव रेशो टू था, ठीक। और इसमें एक ट्रिपल टेस्ट रखा गया, यानी कि एक क्राइटेरिया रख दिया गया तीन पॉइंट्स पे जस्टिस कृष्ण अय्यर के थ्रू। ये इम्पॉर्टेंट, अ, क्वेश्चन आ जाता है कि ट्रिपल टेस्ट जो रखा गया ये बॉम्बे वाटर सप्लाई बोर्ड का, तो ये जो Bangalore water supply sewerage board है, तो इसमें ये किसने रखा, ये रखा जस्टिस कृष्ण अय्यर ने।
अब ट्रिपल टेस्ट है क्या बेसिकली? ट्रिपल टेस्ट जो है वो क्या करता है, डिटरमाइन करता है INDUSTRY क्या है, कौन सी INDUSTRY होनी चाहिए, what is the actual INDUSTRY. ठीक, अब इसमें क्या होता है, ट्रिपल टेस्ट को देखते हैं। यहाँ पे क्या है, सिस्टमेटिक एक्टिविटी मैंने लिख रखा है, यानी कि जो भी ऑर्गेनाइजेशन है, आप अगर उसका कोई प्रॉफिट गेन करने का मोटिव है, कोई अगर अपनी, आप ऐसा वर्क कर रहे हैं अपने पर्सनल लेवल पर और लोगों को उसमें जोड़ रहे हैं, तो वो सिस्टमेटिक एक्टिविटी, सिस्टमेटिक तरीके से, सिस्टमेटिक मैनर में वो वर्क होना चाहिए। सेकंड चीज़ इसमें कही कि ऑर्गेनाइज्ड बाय कोऑपरेशन, कोऑपरेशन। अब ये जो ऑर्गेनाइज्ड बाय कोऑपरेशन है मीन्स कि एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में जो है ना एक कोऑपरेशन मेंटेन होना चाहिए, ठीक। तो वो जो है INDUSTRY की डेफिनेशन में फॉल होगा, सिस्टमेटिक एक्टिविटी जिसमें हो रही हो या फिर ऑर्गेनाइज्ड बाय कोऑपरेशन, यानी कि employer and employ. And third point इसमें दिया, ये जो टेस्ट है थर्ड टेस्ट इसमें दिया कि वो क्या होगा, for the production and distribution of goods to satisfy human wishes and wants. Means कि गुड्स का प्रोडक्शन हो रहा हो, डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा हो, किस चीज़ के लिए कि जो ह्यूमन है, ह्यूमन विशेज़ हैं एंड वांट्स हैं, उनको क्या किया जा सके, सेटिस्फाई किया जा सके, यानी कि प्रीमा फेसी। तो ये सब चीज़ें अगर हमारी कंप्लीट होती हैं तो ये हमारी किसमें फॉल होंगी, under the definition of INDUSTRY की डेफिनेशन में ये जो हो जाएँगी, क्या हो जाएँगी, फॉल हो जाएँगी। ठीक, कंप्लीट हो जाता है ये हमारा ट्रिपल टेस्ट। नेक्स्ट चीज़ हम देखते हैं कि जो फोर्थ फेज़ था, फोर्थ फेज़ हमारा आता है, अ, फिर उसके बाद जो हमारा फोर्थ फेज़ आता है उसमें हमारा क्या हो जाता है, INDUSTRY की डेफिनेशन, यानी कि सेक्शन टू जे में हमारे अमेंडमेंट्स हुए, डेफिनेशन को नैरो किया गया, जो बॉम्बे वाटर सीवरेज बोर्ड जो भी ये वाला केस था उसमें जो भी चीज़ें बताई गई उसकी डेफिनेशन को और वो कर दिया, नैरो कर दिया कि जो एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशन है उसमें कुछ इस तरीके से कॉन्ट्रैक्टर्स भी के थ्रू भी हो सकता है, ठीक। और कुछ सर्टेन कैटेगरीज रख दी एम्प्लॉयमेंट की कि वो जो हैं इस डेफिनेशन से क्या रहेंगी, बाहर रहेंगी, ठीक। इसमें एक ये केस आता है जो लिखा हुआ है state of UP versus J बे, जय बीर सिंह। अभी state of UP versus Jai Bir Singh का जो केस था 2005 का केस है ये। इसमें क्या हुआ ये जो केस है ना, ये कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने इस पे डिसीजन दिया, बट वो सही नहीं है, न, सही नहीं हुआ। तो अब ये जो है ये रेफर्ड किया गया है 9 जजेस बेंच को। तो अभी ये वाला मैटर जो है अटका हुआ है बीच में, तो इसलिए अब तक के लिए यही जाना माना जाता है कि जो डेफिनेशन दी गई है INDUSTRY की, the most important case of Bangalore water supply sewerage board versus A Rajappa A I R 1978 का ये most, uh, most important case law हो जाता है इसके रिगार्डिंग। ठीक, I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। सो गाइज ये हमारा कंप्लीट हो जाता है लेक्चर। और अगर आपको इसी तरीके से और वीडियोस देखनी है अलग-अलग टॉपिक्स की, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए।
तो गाइज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। अगर आपने अभी तक हमारा Instagram page at the rate StudyGhar को फॉलो नहीं करा है तो उसको फॉलो कीजिए। Thank you, bye.